नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Digital Machinist में। इनके ऊपर आज Question सॉल्व करने वाले हैं। दोस्तों, milling machine में milling machine के ऊपर जो CBT Exam में Question अक्सर पूछे जाते हैं, उन्हीं क्वेश्चनों में से आज हम इसको इस Video में वो Question हल करने वाले हैं। दोस्तों, यह Video देखने के बाद आपको कोई दूसरा Video देखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि आप बिल्कुल आराम से पास हो जाए तो एक प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ के पूरे Video देख लीजिए। Video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए इस Video को शुरू करते हैं। Which part of the milling machine houses all the driving mechanism for the spindle and table the feed. Milling machine के किस हिस्से में स्पिंडल के लिए सभी ड्राइविंग तंत्र होते हैं और फीड को टेबल करते हैं? यहाँ पर ऑप्शन देख लेते हैं। Option number A base, B knee, C column और डी गियर बॉक्स। कॉलम के हिस्से में स्पिंडल के लिए सभी ड्राइविंग तंत्र होते हैं और फीड को टेबल करते हैं। Which part of milling machine which part of milling machine the feed motor and gear box are accommodated. Milling machine के किस भाग में फीड मोटर और गियर बॉक्स लगे होते हैं? बेस, नी, सैडल और कॉलम। तो दोस्तों, milling machine के नी में गियर बॉक्स लगे होते हैं। तो ये जो आकृति में यक्स दिखाया गया है, इस भाग का नाम हमें इस Question में पूछा गया है। तो दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसे ओवर आर्म कहते हैं। दोस्तों, इस Question में इस भाग का नाम पूछा गया है। दोस्तों, इस भाग का नाम है कॉलम। तुम्हारा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। Name of part marked as X. दोस्तों, ये जो आकृति में यक्स दिखाया गया है यहाँ पर, तो इस भाग का नाम क्या है? दोस्तों, उस भाग को हम स्पिंडल के नाम से जानते हैं। हमारे प्लेलिस्ट जाकर एक बार ज़रूर देखिए। तो आकृति में जो यक्स का भाग दिखाया गया है, इस भाग को हम क्या कहते हैं, हमें इस Question में यह पूछा गया है। तो दोस्तों, इसका सही आंसर है नी। हम इसे नी के नाम से जानते हैं। What is the name of part marked as X. दोस्तों, यहाँ पर जो यक्स दिखाया गया है, इस भाग का नाम क्या है, हमें इस Question में पूछा गया है। तो दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उसे वर्टिकल हेड के नाम से जानते हैं। यहाँ पर जो यह यक्स दिखाया गया है, इस यक्स का नाम क्या है यह पूछा गया है। ये base, B table, C column और डी वर्टिकल हेड। तो दोस्तों, इसका सही आंसर है number B table. What is the helical angle of light duty plain milling machine. प्रकाश कर्तव्य सादी मिलिंग कटर का पेचदार कोण क्या है?
तो यहाँ पर ऑप्शन देख लेते हैं, 20 डिग्री, 25 डिग्री, 35 डिग्री और डी है 45 डिग्री। हमारा सही आंसर हो जाएगा option number B, 35 degree. Which type of milling cutter are used for cutting soft steel and brass? नरम स्टील और पीतल को काटने के लिए किस प्रकार के milling machine का उपयोग किया जाता है? A heavy duty plane milling cutter, B light duty plane milling cutter, C helical plane milling की इंसर्टेड टूल कटर। नरम स्टील और पीतल को काटने के लिए हेलिकल प्लेन मिलिंग का उपयोग करते हैं। What is denoted by 100 in the specification of plane milling cutter size of 15 100 into 27, bore 25 degree, आकार 50 100 और 27, बोर डाई बोर 45 डिग्री के सादे मिलिंग कटर के दर्शन में 100 क्या दर्शाया गया है? A helix angle, B bore diameter, C outside diameter और डी लेंथ ऑफ कटर। तो यहाँ पर जो 100 दिखाया गया है ये क्या है? तो इसका सही आंसर है option number D, length of cutter. Which type of side milling cutter having teeth on both side? किस प्रकार के साइड मिलिंग कटर में दोनों तरफ दांत होते हैं? ये half side milling cutter, B interlocking side milling cutter, C plain side and face milling cutter, D stacked teeth side milling cutter. तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है option number C, side and face milling cutter, सादा पक्ष और चेहरा मिलिंग कटर। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि दोस्तों ऐसे ही वीडियो मैं इस चैनल पर लाता रहता हूँ। Type of side milling cutter having alternate teeth with opposite helical opposite helix angle. किस प्रकार के साइड मिलिंग कटर में विपरीत हेलिक्स कोण के साथ वैकल्पिक दांत होते हैं? A half side milling cutter, B plain side and plain side and face milling cutter, C interlocking side milling cutter और D stacked milling stacked teeth side milling cutter. तो दोस्तों हमारे यहाँ पर सही आंसर है option number D, stacked teeth side milling cutter. किस प्रकार की साइड मिलिंग कटर की चौड़ाई कटर के दो आधे के बीच से स्पेसर डालकर अलग किया जा सकता है? यह half side milling cutter, B plain side face milling cutter, C interlocking side milling cutter और D stacked teeth milling cutter. तो दोस्तों हमारे यहाँ पर सही आंसर है option number C, interlocking side milling cutter. What type of milling cutter having teeth on periphery and the cutting edge are placed on a conical surface? किस किस प्रकार के मिलिंग कटर में परिधि पर दांत होते हैं और कटे हुए किनारे को शंक्वाकार सतह पर रखा जाता है?
A end mill cutter, B plane milling cutter, C side and face milling, side and face cutter और डी एंगुलर मिलिंग कटर। तो दोस्तों हमारे यहाँ पर सही आंसर है option number D angular milling cutter. दोस्तों ये जो आकृति में दिखाया गया है इस मिलिंग अटैचमेंट का नाम क्या है? A slotting attachment, B high speed attachment, C rack milling attachment और डी vertical मिलिंग अटैचमेंट। तो दोस्तों ये जो आकृति में अटैचमेंट दिखाया गया है यह vertical milling attachment. What is the name of the milling attachment? दोस्तों ये जो मिलिंग अटैचमेंट यहाँ पर दिखाया गया है तो इस मिलिंग अटैचमेंट का नाम क्या है? चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। High speed attachment, B rack milling attachment, C vertical milling attachment और डी यूनिवर्सल स्पाइरल अटैचमेंट। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा सही आंसर है option number B rack milling attachment. Question में भी इस अटैचमेंट का नाम पूछा गया है, circular table attachment. What is the name of cutter? दोस्तों ये जो कटर का कटर दिखाया गया है यहाँ पर, इस कटर का नाम पूछा गया है हमें। ये solid cutter, B plane milling cutter, C inserted tool cutter और D helical plane milling cutter. तो दोस्तों यहाँ पर हमारा सही आंसर है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा जो सही आंसर है और जो इस कटर का नाम है वो है inserted tool cutter. What is the name of milling milling operation? दोस्तों यहाँ पर जो ये मिलिंग का ऑपरेशन हो रहा है तो ये मिलिंग का ऑपरेशन क्या है, इस ऑपरेशन का नाम क्या है? Option number A convex milling, B concave milling, C T slot milling और डी डवटेल मिलिंग। तो दोस्तों यहाँ पर जो ऑपरेशन हो रहा है इसका नाम है T slot milling. Which machine tool can be hold more number of cutter at a time and also good in accuracy and surface finish? कौन सा मशीन टूल एक बार में अधिक संख्या में कटर पकड़ सकता है और सटीकता और सतह सतह खत्म में खत्म में भी अच्छा है? ये lathe, B milling, C slotting machine और डी शेपिंग मशीन। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है milling machine. Milling machine is mostly used in general workshop and industries. किस प्रकार के milling machine का उपयोग ज़्यादातर सामान्य कार्यशाला और उद्योगों में किया जाता है? Vertical milling machine, fixed bed milling machine, universal milling machine और डी horizontal milling machine. ज़्यादातर इंडस्ट्रीज और वर्कशॉप में यूनिवर्सल milling machine का उपयोग करते हैं।
Which machine is removing material at a faster rate in a compare with other machine? अन्य मशीनों की तुलना में कौन सी मशीन तेज दर पर सामग्री निकाल रही है? A lathe machine, B milling machine, C shaping machine और डी ग्राइंडिंग मशीन। तो यहाँ पर हमारा सही ऑप्शन है milling machine. Which type of milling machine can accommodation heavy work? किस प्रकार की milling machine भारी कार्यों को समायोजित कर सकती है? A plain milling machine, B vertical milling machine, C universal milling machine और D special type milling machine. तो दोस्तों यहाँ पर हमारा सही आंसर है option number A plain type milling machine. दोस्तों आप वीडियो तो देख रहे हैं लेकिन कमेंट नहीं कर रहे कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, कि इसमें कुछ बदलाव चाहिए या और अधिक गहराई से इसे मैं समझाऊं या इसमें कुछ मॉडिफिकेशन चाहिए, तो आप मुझे कमेंट कर कर बताइए। अगर मेरी आवाज़ सही नहीं आ रही है या कुछ वीडियो में कमी लगती है तो मुझे कमेंट करिए, क्योंकि दोस्तों जब तक आप अगर बताएंगे नहीं तब तक इसमें सुधार नहीं हो सकता। आपको जैसी वीडियो चाहिए मैं वैसी बनाने की कोशिश करूंगा कि ज़रूर बताइए। दोस्तों अगर आपको कोई भी परेशानी हो, कोई भी क्वेश्चन समझ में ना आए तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। आप कमेंट ही नहीं करेंगे, आप पूछेंगे ही नहीं। अगर आपको सवाल है, अगर आप उस सवाल को पूछेंगे ही नहीं तो आपको जवाब कहाँ से मिलेगा? इसलिए आपको सवाल पूछना चाहिए और ये एक विद्यार्थी की निशानी होती है कि वह हमेशा सवाल पूछता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which type of milling machine is ideally suitable for boring, pocket milling, profile milling and for keyway in a lathe middle of the shaft? किस प्रकार की milling machine boring, pocket milling और प्रोफाइल मिलिंग के लिए और शाफ्ट के माध्यम कीवे के लिए उपयुक्त है? Plain milling machine, vertical milling machine, universal milling machine और D special type milling machine. तो दोस्तों यहाँ पर हमारा सही आंसर है option number B vertical milling machine. Type of side milling cutters are used for heavy straddle milling and for machining one side only. किस प्रकार के साइड मिलिंग कटर भारी स्ट्रेड मिलिंग के लिए और केवल एक तरफ मशीनिंग के लिए उपयोग किए जाते हैं? ये side half side milling cutter, B plain side milling cutter, C interlocking side milling cutter, D staggered teeth side milling cutter. तो दोस्तों हमारे यहाँ पर सही आंसर है option number A half side milling cutter. Side milling cutter are used for milling deep and narrow slot and keyways. गहरे और संकीर्ण स्लॉट और प्रमुख तरीकों को मिलाने के लिए किस प्रकार के साइड मिलिंग कटर का उपयोग किया जाता है? A half side milling cutter, B plain side and face milling cutter, C interlocking side milling cutter और डी स्टैगर्ड teeth side milling cutter. तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है option number D stacked milling cutter. Which type of side milling cutter are used for milling wider slot of accurate width? सटीक चौड़ाई के व्यापक स्लॉट को मिलिंग के लिए किस प्रकार के साइड मिलिंग कटर का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों यहाँ पर हमारा सही आंसर है option number D interlocking side milling cutter. Type of cutter heavy teeth at the end as well as non peripherally. अंत में परिधि पर दांतों के किस प्रकार के कटर होती है? ये slitting saw, B end mill cutter, C slab milling cutter, D side and face mill side and face cutter होते हैं। तो हमारे यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही है। Which type of cutter is used for milling cutter flute on tap और रिमर? नल या रिमर पर बांसुरी को मिलाने के लिए किस प्रकार के कटर का उपयोग किया जाता है? ये slitting saw, B equal angle milling cutter, C angle single angle milling cutter और D double and equal angle cutter. तो दोस्तों हमारे यहाँ पर सही आंसर है option number D double and equal milling cutter. Which milling machine process the production of horizontal flat surface is parallel to the axis of the milling machine? Milling machine की प्रक्रिया milling machine प्रक्रिया क्षैतिज समतल सतह का उत्पादन milling machine के अक्ष के समांतर है। ये प्लेन और slab milling, B side milling, C face milling और D end milling. Which machining process the machining of a vertical flat surface perpendicular to the axis of the milling machine arbor? कौन सी मशीनिंग प्रक्रिया milling machine के आर्बर के लंबवत सपाट सतह की मशीनिंग होती है? ये प्लेन और slab milling, B side milling, C face milling और डी एंड मिलिंग। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा सही आंसर है option number B side milling. Milling process is production producing flat surface parallel to the column. Milling प्रक्रिया का कौन सा तरीका स्तंभ के समांतर सपाट सतह का उत्पादन कर रहा है? ये प्लेन और slab milling, B side milling, C face milling और डी एंड मिलिंग। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है option number C face milling. Which milling process the cutting is done on the end of the cutter as well as periphery? Cutting के साथ साथ परिधि के अंत में किस मिलिंग की प्रक्रिया की जाती है? ये प्लेन और slab, B side, face milling, end milling. तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है option number D end milling.
दोस्तों ये जो आकृति में मिलिंग की प्रोसेस हो रही है ये कौन सी प्रोसेस है, मिलिंग प्रक्रिया का नाम क्या है? दोस्तों यहाँ पर हमारा सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, प्लेन और slab milling. What is the name of the milling process? ये जो मिलिंग की प्रोसेस हो रही है इसका नाम क्या है? तो इसका सही आंसर है option number B, slot milling. What is the name of the milling process? दोस्तों इस आकृति में जो इस मिलिंग प्रोसेस दिखाया गया है इस प्रक्रिया का नाम क्या है? End milling, face milling, side milling, plane और स्लैब मिलिंग। तो इसका सही आंसर है यहाँ पर option number B, face milling. What is the name of milling? दोस्तों यहाँ पर जो ये मिलिंग है इस मिलिंग का नाम क्या है? प्लेन और slab milling, side milling, face milling और स्टैगर्ड। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। यहाँ पर attachment is used to provide reciprocating driving for a single point cutting tool. एकल बिंदु काटने के उपकरण के लिए स्पार्किंग प्रदान करने के लिए किस प्रकार के अनुलग्नक का उपयोग किया जाता है? A slotting attachment, B high speed attachment, C vertical milling attachment और डी यूनिवर्सल स्पाइरल अटैचमेंट। सही आंसर हो जाएगा option number A, slotting attachment. Attachment is used to mill spiral with a plane milling machine. Plane milling machine के साथ मिल स्पाइरल के लिए किस प्रकार के लगाव का उपयोग किया जाता है? Vertical milling attachment, B universal spiral attachment, C high speed attachment और डी स्लॉटिंग अटैचमेंट। तो दोस्तों हमारे यहाँ पर सही आंसर होगा option number B, universal spiral attachment, सार्वभौमिक स्पाइरल लगाव। Which type of attachment is used for cutting helical thread gears? पेचदार धा पेचदार धागे गियर काटने के लिए किस प्रकार के लगाव का उपयोग किया जाता है? ये slotting attachment, B high speed attachment, C vertical milling attachment और डी यूनिवर्सल स्पाइरल अटैचमेंट। तो दोस्तों हमारे यहाँ पर 370 क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, universal spiral attachment. Which milling attachment is used to increase the speed by 4 to 6 time? Milling attachment का उपयोग गति को 4 से 6 गुना बढ़ाने के लिए किया जाता है। तो उस मिलिंग अटैचमेंट का नाम क्या है? A slotting attachment, B high speed attachment, C rack milling attachment और डी सर्कुलर टेबल अटैचमेंट। तो हमारे यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा option number B, high speed attachment. Is fitted to the vertical और horizontal milling machine as required. आवश्यकता अनुसार मिलिंग अनुलंब या क्षैतिज milling machine में फिट किया जाता है। A slotting attachment, B high speed attachment, C rack milling attachment और D circular table attachment. High speed attachment. Milling attachment is cross feed is used to move the cutter into the workpiece and the longitudinal feed to index the cutter. Cross feed को किस मिलिंग क्रॉस फीड को किस मिलिंग लगाव का उपयोग कटर को कार्य टुकड़े में स्थानांतरित करने के लिए किया जाता है और अनुदैर्ध्य फीड का अनुदैर्ध्य फीड को कटर अनुदैर्ध्य फीड कटर को अनुक्रमित करने के लिए है? ये rack milling attachment, B circular table attachment, C circular table attachment और डी यूनिवर्सल स्पाइरल अटैचमेंट। तो दोस्तों हमारे यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा option number A rack milling attachment. Which milling attachment is used for profile milling surfacing of quantity for quantity of small pieces in one step up? Profile milling के लिए किस मिलिंग का, मिलिंग लगाव का उपयोग किया जाता है? एक कदम ऊपर छोटे टुकड़ों की मात्रा में surfacing. A slotting attachment, B high speed attachment, C rack milling attachment और डी सर्कुलर टेबल अटैचमेंट। हमारा सही आंसर हो जाएगा option number D circular table attachment का हमें उपयोग करना चाहिए। Type of side and face cutter has the teeth on one side only. किस प्रकार के साइड और फेस कटर में केवल एक तरफ के दांत होते हैं? Side and face milling cutter, interlocking side interlocking side milling cutter, C stacked teeth stacked teeth side milling cutter और D half side milling cutter. तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर हमारा तो दोस्तों यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, half side milling cutter. Which milling attachment is used to drive small cutter at a high speed? उच्च गति पर छोटे कटर को चलाने के लिए किस मिलिंग लगाव का उपयोग किया जाता है? ये slotting attachment, B high speed attachment, C vertical milling attachment, option number D universal spline attachment. तो दोस्तों हमारे यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा option number B. Which type of milling cutter the side are relieving or dash or dish to prevent the side of the cutter from rubbing or binding? Cutter के किनारे को रगड़ने या बांधने से रोकने के लिए किस प्रकार की मिलिंग कटर से राहत मिलती है या समाप्त हो जाती है? ये slitting saw, B end milling cutter, C slab milling cutter और डी एंगुलर मिलिंग कटर। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा option number C slab milling cutter. For the breaking of cutter while rough milling. मोटी मिलिंग के दौरान कटर के टूटने का क्या कारण है? Heavy duty, low cutting speed, high cutting speed, D less depth of cut. तो यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा option number C high cutting speed. What is the cause is finished milling surface is poor and cutter may be wear out of quickly. यदि मिलिंग की सतह खराब है और कटर जल्दी से खराब हो सकता है तो कारण क्या है? A less finishing allowance, B more finishing allowance, C correct finishing allowance और डी कटिंग स्पीड हाई। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है option number A less finishing allowance, कम परिष्करण भत्ता। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए आपको दिल से धन्यवाद। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।